जये भोले ना दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, Guru Mahathir Bills State Private Limited में आपका स्वागत है दोस्तों, बहुत दिवाद रहती है 2BSK बड़े फ्लेट की तो आज Guru Mahathir Bills State Private Limited आपकी लिलाए हैं ये 2BSK का बड़ा फ्लेट दोस्तों, जो की on paper 62.5 स्क्वेर यार्ड है और slab area के अगर बात करें दोस्तों, तो 70 स्क्वेर यार्ड से भी ज्यादा का इसका slab area है और इस building में दोस्तों, एक खास बाद ये भी है कि ये main road से सिर्फ और सिर्फ 100 मीटर के distance पर है और 9दा metro station यहां से सिर्फ 200 मीटर के distance पर है यहनि कि दोस्तों, prime location की आपकी property है width lift है, width car parking है दोस्तों और इसके अलावा बहुत प्यारी और अची making के साथ आपको मिलती है fully ventilated है दोस्तों, इसके दोनों ही bedroom front की तरफ है दोनों महीं आपको proper ventilation मिलती है बड़ी kitchen है, बड़ा living space है यह building आपको ज़रूर पसंद आएगी तो चली दोस्तों शुरू करते हैं एक शांदार सी visit आपके इस 2PS के बड़े flat की नची नचीक बेदुर मोईबादेई आपके सव्क्षाओ रिस जो खखड़ी मिलती है आपके सेघ्विस तो सबसे पहले बात करेंगे बाहर की location की तो आप देख सकते हैं ये 35 फिट का road है दोस्तों जो direct main road से आता है और आपकी building को hit करता है यानि कि आपकी जो गाडिया हैं दोस्तों वो directly अंदर आएंगी और ऐसे ही बाहर भी जाएंगी किसी बितरे की परिशारी आपकी parking के लिए आपको नहीं होने वाली building दोस्तों white front की है L type की building है ये जो flat मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये single side का flat है दोस्तों लेकिन white front का आपका ये flat है चली बात करते हैं parking की तो यहां दोस्तों आपको काफी wide entry मिलती है आपकी parking के लिए आपकी गाडियों के अंदर पार्क करने के लिए आप देख सकते हैं parking के अंदर भी complete parking को भी काफी अच्छे तरीके से design किया गया है जैसा कि Guru Mahathir Real Estate Private Limited के हर fret में हम लोग करते हैं और यहां आप देख सकते हैं कि lift भी दोस्तों already working है जीना भी आप देखेंगे कि आपको low rise की जो steps से दोस्तों वो मिलते हैं और green light पथर का काम आपको यहां पर मिलता है इस area के अंदर दोस्तों regular पानी आता है मिजली के connection आपको यहां पर मिलेंगे और इसके अलावा जो gas की pipeline के connection है आईजल के वो भी आपको यहां पर मिलते हैं दोस्तों वो अलरड़ी यहां पर शुरू हो चुके है और main road से काफी नजिक property है दोस्तों तो मुझे बूरी उमीद है कि property आपको बहुत पसंद आने वाली है तो चली चलते हैं दोस्तों आपके 2BS के flat की तरफ यहां से अंटी है दोस्तों आपके 2BS के flat की और आप देख सकते हैं कि जो gate हम लोग लगाते हैं यह काफी इसके height काफी अच्छी रहती है यह काफी wide रहता है और काफी अच्छी quality के gate दोस्तों आपको मिलते हैं यहां पर आपको intercom की facility मिलती है दोस्तों और इसके बाद जब हम enter करते हैं आपके living space के अंदर तो living space आपको काफी बड़ा और शांदार मिलता है 12 feet by और 14 feet का दोस्तों आपके living space का size है और इस living space में आपकी तो sofa की placement रहने वाली है वो L type की रहने वाली है और आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से आपका sofa यहां पर place किया जा सकता है 10 से 12 long sitting दोस्तों आप अपने इस living space के अंदर easily दे पाएंगे दो बॉल्स आपको design मिलती है इस तरफ आपको AC की fitting मिलती है दोस्तों AC की जितने भी fitting हम लोग गुरु महादर विल सेट के अपने plates कंदर करवाते हैं वो अच्छी quality की रहती है दोस्तों जिससे की आपको बाद में परिशानी ना है सोफे के ठीक सामने आपको इस तरफ काफी बड़ा LED पैनल मिलता है पर आप देख सकते हैं कि बड़े size का platform आपको यहाँ पर मिल जाता है तीन बड़ी बड़ी drawers आपको मिलती है दोस्तों तो यह भी digital tiles का इस्वाल किया गया है आप देख सकते हैं Guru Mahadir Wheel State के हर fret की तरह दोस्तों इस fret के अंदर भी हमने high gloss की digital tiles का इस्वाल किया है तो यह है दोस्तों हमारा living space और living space के बाद अब हम बात करेंगे हमारी kitchen के बारे में बात करते हैं दोस्तों आप आपकी kitchen की तो आप देख सकते हैं काफी wide front की kitchen आपको मिलती है 7 feet by और 7 feet की दोस्तों आपकी यह kitchen है L type का आपको slab मिलता है जो की black ग्रेनाइट पतन हमने यहाँ पर लगाया है double molding का work आपको यहाँ पर मिलता है दोस्तों और इसके अलावा बात करें सबसे पहले freeze के space की तो यहाँ दोस्तों आपको freeze आप easily place कर सकते हैं क्योंकि यह काफी wide front की आपकी kitchen है इस kitchen के अंदर आपको जो storage मिलने वाली है वो नीचे और उपर दोनों तरफ दोस्तों काफी अच्छी मिलने वाली है आप देख सकते हैं कि जितना भी हमने यहाँ पर काम किया है दोस्तों जितने भी यहाँ पर baskets लगाए गई है वो premium quality की आपको मिलती है कलर डिजाइन की दोस्तों आपको काफी शांदार यहाँ पर मिलने वाले है और उपर की तरफ भी आप देखेंगे दोस्तों कि आपको perfectly storage मिल जाती है अंदर और बाहर हम लोग आपको माई का लगा कर देते हैं इसे आपको साफ सवाई रखने में काफी स्वीधा रहती है इस kitchen के अंदर आपको fully ventilation भी मिलेगा क्यों कि यहाँ पर आपको shaft मिलती है दोस्तों shaft की window मिलती है तो proper ventilation आपकी इस kitchen के अंदर आपको मिलने वाला है इस kitchen के अंदर आप देखेंगे switch and socket भी आपको हम लोग लगा कर देंगे जिसे कि आपको electrical appliances यूज करने में किसी भी तरह की परिशानी नहों इस तरफ आपको chimney लगा कर देंगे दोस्तों यह चिमनी का space है अभी चिमनी नहीं लगी है लेकिन बहुत जल्दी हम लोग chimney भी हाँ पर install कर देंगे तो यह दोस्तों हमारे kitchen है जो की काफी spacious है इसके लाग अब बात करें हमारे sink की तो यहाँ पर आपको soundproof sink मिलता है दोस्तों जो की बड़े size का है घरम पानी खंडे पानी और direct पानी के आपको types मिलते है और इसके अलावा RO या फिर water free fire के लिए भी दोस्तों आपको provision यहाँ पर मिल जाता है तो यह है दोस्तों आपकी kitchen kitchen के बाद आप हम बात करेंगे हमारे दोनों ही bedrooms के बारे में यह दोनों बेडूम दोस्तों हमारे front की तरफ है यारिकी fully validated है दोस्तों और दोनों में ही आपको window भी मिलती है तो चली सबस्छब बात करते है हमारे इस bedroom के बारे में यह दोस्तों हमारा master bedroom है और यह master bedroom दोस्तों हमने तोड़ा साथ different तरीके से design किया है आप देख सकते हैं इसमें जो भी tailing की गई है यह wooden flooring आपको यहाँ पर मिलने वाली है और जो पीछे की एक wall है दोस्तों यह आपको designer मिलेगी अगर आप बात करें हमारे bed की placing की तो यहाँ आपका bed place किया जाएगा जो कि 6 x 6 का या फिर 7 x 7 का भी दोस्तों आपको इसली place कर सकते हैं ceiling के अगर बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ भी ceiling का design आपको काफी शांदार मिलता है दोस्तों और इस bedroom के अंदर भी आपको एक TV पैनल मिलता है जो कि complete fitting के साथ मिलता है और इ इस room के अंदर दोस्तों आपको window भी मिलती है जिससे की आपको ventilation properly बिलता रहेगा यह room दोस्तों हमारा master bedroom भी है क्योंकि इसके साथ हमारा washroom attached है तो washroom के अगर हम size की बात करें दोस्तों तो almost 6 feet by और 4 feet का आपका यह washroom है और इस washroom के अंदर एक तरफ आपको one piece की commode मिलती है औ और इस तरह दोस्तों आपको sink मिलता है और बहुत प्यारा designer दोस्तों type भी आपको मिलता है और आप देख सकते हैं कि जो पानी है वो भी दोस्तों यहाँ पर ready to use है complete wall height तक की आपको tile work मिलता है दोस्तों और वह भी designer look में और इसके अलाबावा करें ceiling की तो ceiling का भी दोस्तों आपको design यहाँ पर मिलता है with LED light और इस washroom के अंदर भी आपको ventilation के लिए एक provision मिलता है दोस्तों यानि की window मिलती है यहाँ पर अपना exhaust pen आप easily लगा पाएंगे और सबस्ते अची बात यह है दोस्तों कि जो bathing area है वो भी आपको काफी बड़ा और शांदार मिलता है तो यह है यह दोस्तों आपका washroom और यह था आपका master bedroom अब हमूब करेंगे हमारे second bedroom की तरफ यह दोस्तों आपका second bedroom है और यह second bedroom भी हमारा balcony के तरफ है यानकि fully ventilated है और इस bedroom के अदर आप देखेंगे कि आपको perfectly bed के लिए provision मिलता है पीछे की wall दोस्तों आपको designer मिलती है और इसके अला आपको open space रखा है जिसे की आराम करते वक्त अगर अपना laptop या फिर mobile phone आप रखना चाहें तो वो भी आप यहां पर easily रख सकते हैं और उपर की तरह भी दोस्तों आप देखेंगे कि आपको काफी अची-खाची storage यहां पर मिल जाती है और यह storage दोस्तों आपको दोनों तरफ मिलती है इसके अलावा यहां भी दोस्तों आपको जो ceiling का design है यह काफी शांदार मिलता है और अगर हम बात करें हमारे TV पैनल की तो यहां पर TV पैनल तो नहीं है दोस्तों लेकिन हमने proper जो provision है TV लगाने का वो आपको यहां पर दिया है और इसके साथ यह दोस्तों हमारी window का काफी बड़ी है दोस्तों तो window AC का प्रोविजन भी आपको यहां पर मिल जाता है और उसके अलावा प्रॉपर वेंडिलेशन भी आपको यहां पर मिलने वाली है तो चलिए मूग करते हैं आपकी बालकिनी की तरफ और आपकी बाहर की गली की तरफ यह दोस्तों आपकी बालकिनी है और वालकिनी के साइज की अगर बात करो तो 14 फिट बाई और फ़ाड़े थीन फिट की आपको बालकिनी मिलती है यहां पर आपको स्टील की रेलिंग मिलती है और complete elevation पर आपको जो trial work मिलेगा वो दोस्तों काफी high quality का मिलने वाला है जिससे आपको washing area मिलता है washing area हमने फोला सा वाइट रखा है दोस्तों जिसे कि आपकी washing machine यहां पर आप इजली रख पाएं आपको पानी का time मिलता है पानी निकलने के लिए जैगे मिलती है दोस्तों यह है दोस्तों आपकी बालकिनी और यह था आपका 2BSK का फ्लेट तो यह दोस्तो जो कीमत है दोस्तों यह हमने काफी कम रखी है आप सुनकर दंग रह जाएंगे दोस्तों यह फ्लेट हम आपको 30 lakh की range में देने वाले हैं जी हां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना 30 lakh की range में दोस्तों हम आपको इस फ्लेट देने वाले हैं बहुत कम और बहुत वाजिक क Limited का ये चैनल और ये Office आपका है दोस्तों ये आपका अपना चैनल है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक करना ना भूले दोस्तों और इनकेस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे या आपके किसी रिलेटिव को दोस्तों अगर फ्रेट लेना हो तो उनको भी शे